नमस्कार रोजगार मेले की यात्रा इस महिने एक महत्पपूंत पड़ाव पर पहुँची है पिछले वर्ष अक्तुबर महिने में ही रोजगार मेले की शुरुवात हुई थी तपसे निरंतर केंद्र और एंडिये शासित भाजपा शासित राज्यों में रोजगार मेले का आयोजन लगातार किया जा रहा है बार बार किया जा रहा है अब तक लाखों युवाओं को सरकारी नोकरी के न्यूक्ति पत्र दिये जा चुके हैं आज भी पच्चास हजार से जादा युवाओं को सरकारी नोकरी दी गई है दिवाली में अभी कुछ ही समय बाकी है लेकिन न्यूक्ति पत्र पाने वाले पच्चास हजार युवाओं के परिवार के लिए ये मोका दिवाली से जराबी कम नहीं है आप सभी ने कड़ी मैनत से ये मुकाम हासिल किया है इसके लिए आप सभी मेरे नवज़वान साथी विशेश कर हमारी बेटियां बहुत बहुत बढ़ाई के पात्र है आपके परिवार को विशेश रुप से मेरी तरफ से बहुत बहुत शुप कामना है साथियों देश के अलग-अलग राज्यों और केंद्र सासित प्रदेशों में आयोजित होने वाले रोजगार मेले युवाओं के प्रती हमारे कमिट्मेंट का प्रमान है हमारी सरकार युवाओं के भविश्य को ध्यान में रखकर मिशन मोड में काम कर रही है हमना सिर्फ रोजगार दे रहे हैं बलकि पूरे सिस्टिम को पारदर्सी भी बनाये हुए है जिससे नियुक्ती प्रक्रिया पर युवाओं का भरोसा बना हुआ है हमने भरती प्रक्रिया को ना सिर्फ स्ट्रीम लाइन किया है बलकि कुछ परिशाओं को रिस्ट्रक्चर भी किया है स्टाप सिलेक्शन कमिशन की रिकूर्टमेंट साइकल में जो समय लगता था वो लगने वाला समय अब करीब करीब आधा हो गया है यानि सर्कुलर पत्र जारी होने से लेकर नियुक्ति पत्र देने तक के समय को काफी कम कर दिया है इससे युवाओं के समय की बड़ी बचत हुई है युवाओं के हित में सरकार ने एक और महत्वपुन बढ़लाव किया है SSC के कुछ परिच्छाओं को हिंदी इंग्लीश और तेरा खेत्रिय भासाओं में लेना शुरू कर दिया है इससे बड़ी संख्या में उन युवाओं को नोकरी के लिए आवेदन करने का अवसर मिर रहा है जिनके रास्ते में भाषा की दिवार खड़ी थी साथियों आज भारत जिस दिशा में आगे बढ़ रहा है जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है उससे हर सेक्टर में रोजगार के नए अवसर तयार हो रहे हैं आपने देखा होगा कुछी दिन पहले गुजरात के धोरो गाउं को आपको पता होगा धोरो कच्छ जिल्ले में पाकिस्तान की सीमा पर का गाउं है इस दोरो गाउं को युनाइटेड नेशन्स ने बेश टूरिजम विलेज की रुप में सम्मानित किया है इससे पहले करनाटका के खोई सला मंदिरों और पस्चिम मंगाल के सांति निकेतन को वर्ल्ड हैरिटेज साइट की पहचान मिली है अब कल्पना कर सकते हैं कि इससे यहाँ परियटन की संभावना और अर्थ ववस्ता के विस्तार की संभावना कितनी बढ़ गई है पहले परियटन बढ़ने का सीधा मतलब है कि वहाँ रोजगार के नए अवसर तेजी से बढ़ेंगे जिसका फायदा और तुरिजम का ही तो परनाम है जिसका फायदा आसपास के होटेल चोटे-चोटे दुकानदार बस चलाने वाले टेक्सी चलाने वाले ओटो रिक्षा चलाने वाले इवन टूरिज गाइड के सतका काम करने वाले हार किसी को लाब होता है ऐसे ही स्पॉर्स खेत्र यह ऐसे सेक्टर भी हैं जो रोजगार के नए अवसर त्यार कर रहे हैं नेशनल इंटरनेशनल खेलों में हमारे खिलाडी आइतिहासिक प्रदर्शन कर रहे हैं यह उपलब्दियां हमारे देश के स्पॉर्स लैंड्सकेप में भी बड़े बड़लाव और विकास का संकेद है और जब स्पॉर्स सेक्टर का विकास होता है तो सिर्फ बहतर खिलाडी ही तैयार होते ऐसा नहीं है बलकि इससे ट्रेइनर्स फिजियो रेफ्रीज और स्पॉर्ट नुट्रिशन जैसे अनेक नए अउसर तयार होते हैं साथ क्यों हम रोजगार देने वाले ट्रेडिस्टल सेक्टर्स को मजबूत कर रहे हैं और इसके साथ ही हम रिन्यूबल एनर्जी, स्पेस, आउटोमेशन और डिफेंस एक्सपोर्ट जैसे नए सेक्टर्स को प्रमोट कर रहे हैं ड्रोन टेक्नोलोजी में संभावनाओं के नए द्वार खुल गए हैं आज किसान ड्रोन्स का क्रॉप एसस्मेंट और नुट्रियंट के छिड़काओं में उप्योग दीरे धीरे बहुत बढ़ रहा है स्वामित्व योजना के तहट ड्रोन्स का लैंड मैपिंग में उप्योग हो रहा है आपने कुछ दिन पहले एक वीडियो देखा होगा हिमाचल प्रदेश के लाहोल्स पिती में आइसी एमार ने ड्रोन की मदद से एक जगह से दूसरी जगह दवा पहुंचाई इस काम में पहले दो घंटे का समय लगता था लेकिन ड्रोन की मदद से इस बीस पचीस तीस मिनिट में ही उससे भी कम समय में काम हो गया ड्रोन्स ने बड़ी संख्या में स्टार्ट अप्स को भी बढ़ावा दिया है इस क्षेत्र में हो रहे निवेश से युवाओं को नए तरह के ड्रोन्स की डिजाइनिंग में मदद मिल रही हैं मेरे परिवार जिनों इसी महिने हमने पुझ्य बापु की जैनती भी मनाई हैं गांदी जी ने चर्खे को स्वदेशी और कर्म योग के एक शक्ति शाली प्रतीक के रुपे इस्तेवाल किया जो खादी अपनी चमक खो चुकी थी उसकी चमक भी अब वापस लोट आई है दस साल पहले खादी की बिक्री तीस हजार करोड रुपिये के आसपास थी अब ये सवाल लाग करोड रुपिये को भी पार कर गई है इसे खादी और ग्राम उद्योग सेक्टर में अनेक रोजकार के नए आउसर बने हैं विशेशकर महलाओं को इससे बहुत मदद मिली है साथियों हर देश के पास अलग तरह का सामर्त होता है किसी के पास प्राकृतिक संसाधन होते हैं कोई खनीच से संपन होता है तो किसी के पास लंबे समुद्रतर की ताकत होती है लेकिन इस सामर्त का उप्योग करने के लिए जिस सबसे बड़ी ताकत के आवशक्ता होती है वो होती है हमारी युवाशक्ति युवाशक्ति जितनी जादा मजबूत होगी देश उतना जादा विकास करेगा हूं आज भारत अपने युवाँ को स्कीलिंग और एजुकेशन के द्वारा नए अवसरों का लाब उठाने के लिए तैयार कर रहा है बविश्य की आधुनिक जरुरतों को देखते हुए देश में आधुनिक राष्ट्रिय शिक्षा नीती लागू की जा रही है देश में बड़ी संख्या में नए मेडिकल कॉलेज आई आई टी आई आई एम या ट्रीपल आई टी जैसे कौशल विकास हमस्तान खोले गए है करोडो युवाओं को प्रदान मंत्री कौशल विकास योजना के तहर ट्रेनिंग दी गई है हमारे देश में करोडो कारिगर अपने पारंपारिक व्यवसावें के माद्यम से आजी विकास चलाते हैं ऐसे विश्वकर्मा कारिगरो उनके लिए पीएम विश्वकर्मा योजना भी शुरू की गई है आज तकनिक के दौर में सब कुछ तेजी से बदल रहा है इसलिए हर किसी को अपने हुनर और ज्ञान को अपडेट करते रहना होगा कोई भी नई स्कील सीखने के बाद यह बहुत जरूरी है कि उसे निरंतर अप स्कील और रिस्किल किया जाए पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों के ट्रेडिस्टनल स्कील्स को मोडन टेक्नलोजी और टूल्स से जोड़ा जा रहा है मेरे परिवार जनों युवाओं के लिए रोजगार के अउसर तयार करना राष्ट निर्मान की प्रक्रिया का महत्वपुण हिस्सा है यह विक्सीद भारत के लक्ष को हासिल करने की दिशा में एक जरूरी कदम है सरकारी कर्मचारी के तौर पर आपको ऐसी सारी योजनाओं को आगे बढ़ाना है उन्हें जमीन पर लागू करना है आज आप सभी राष्ट निर्मान की हमारी यात्मा यात्रा में महत्वपूर्ण सहयोगी बन करके हमसे जुड़ रहे हैं मेरा आप से आगर है कि आप अपने सपनों को आज पूरा कर रहे हैं लेकिन आप देशवासियों के सपनों की उनर्शिप ले रहे हैं मेरा आप से आगर है कि इस यात्रा को लक्ष तक पहुंचाने में पूरी तत्परता से आपका सक्रिय प्रोएक्टिव योगदान बहुत जरूरी है आई गॉट पॉर्टल पर आप अपना ज्ञान भी बढ़ाते चलेंगे आपका हर कदम देश को विकास के रास्ते पर तेजी से आगे ले जाने में मदद करेगा एक बार फिर आप सभी को मेरी तरब से बहुत बहुत शुप कामना हैं आपके परिवार जनों को भी बहुत बहुत शुप कामना हैं और आने वाला पूरा समय हाथ तो शरत पुर्णिमा है आने वाला पूरा समय त्योहारों का समय है आप जहां हो वले सरकारी काम में लगे हो लेकिन बोकल फॉर लोकल इस मंत्र को वहर गरगा पर पहुंचाईए आप अपने परिवार जनों को भी बताईए कि हम बोकल फॉर लोकल के लिए कमिटेड रहेंगे और वो ही रोजगार के नए आउसर देने का भी एक माध्यम है फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुपक्रामना है बहुत बहुत धन्यवाद